केवल और केवल उनको आ, भ्रमित करना यही बजट है। बजट में कोई दम नहीं है, न महंगाई की बात आई, न काम की बात आई, न स्वास्थ्य और शिक्षा की बात आई है। केवल और केवल एक सब्जबाग दिखाया जाता है जो हर बार दिखाया गया, इस बार भी दिखाया गया है।
युवाओं युवाओं को काफ़ी रियायत दी गई, नौकरी पहली बार करने पर उनको पैसा देने देने की बात की गई,
पाँच हजार रुपये मासिक भत्ता देने की बात कही गई,
बिहार
मुद्रा योजना बढ़ा दी गई है।
इंटर्नशिप के आधार
बिहार हाईवे के लिए छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए, आंध्र प्रदेश के विकास के लिए जो पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हजार करोड़।
अरे भाई, मैंने कहा महंगाई पे कोई बात हुई है, बेरोजगारी पर बात हुई है? रोजगार रहेगा तब ना आप रोजगार की बात कर रहे हो नौजवानों के लिए। केवल नौजवानों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, देश की जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए सब्जबाग दिखाया जा रहा है। कोई कोई ठोस चीज ऐसी चीज हो जिसको, अरे हाईवे तो हमेशा बन रहे हैं, हाईवे तो बहुत से बना रखा है इन्होंने, हाईवे टूट रहे हैं रोज, आप देख लीजिए। तो वो
बिहार बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए काफ़ी बड़ी रियायत दी गई है, काफ़ी पैसा दिया गया है, तो क्या लग रहा है कि सरकार जो डैमेज जा रही थी उसको कंट्रोल?
अब देखिए, ये बिहार को दे दें, झारखंड को दे दें, यूपी को दे दें, अब जनता जो आज देख रही है इनको हटाना चाहती है। अब ये निश्चित तौर से आम जनता के हित के लिए एक भी, क्या बनारस के लिए कोई भी एक भी कोई कल कारखाना आया है, कोई फैक्ट्री का अनाउंसमेंट हुआ है, यूपी के लिए कुछ हुआ है? मुझे नहीं लगता कुछ भी किए। जब प्रधानमंत्री अपने संसदीय क्षेत्र में कुछ नहीं दे पा रहे हैं, मैं समझता हूं कि ये पूरा बजट निरर्थक है और जनता को केवल भ्रमित करने के लिए।
uttar Pradesh सरकार में अध्यक्ष जी, जिस तरीके से ओम प्रकाश Rajbhar और केशव मौर्य की नज़दीकी बढ़ रही है, ओ बी सी नेता जिस तरीके से लामबंद हो रहे हैं और विधायक कह रहे हैं कि हमारी अधिकारी सुनते नहीं हैं। कल राम सूरत Rajbhar ने, जो एम एल सी हैं आजमगढ़ में, कह दिया कि छोटा बड़ा अधिकारी तो छोड़िए, छोटा अधिकारी भी नहीं सुनता।
नहीं, वो तो लगातार इनके लोग बोल रहे हैं। उसका कारण है कि जो आज जो सरकार चल रही है, जिस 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 तानाशाही तरीके से सरकार चल रही है, आपने कल एक देखा इनके आदेश को, जो आदेश था कि आप होटल और ढाबों पर नाम लगाइए, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने उसको रोक लगाई है, हम सब लोग स्वागत करते हैं। तो ये केशव मौर्य और प्रकाश Rajbhar, देखिए ये पूरी तरीके से सत्ता के लिए लालायित है। आम जनता में मैसेज चला गया। पहले ये था कि भाजपा के लोग सत्ता के लिए नहीं लालायित हैं, ये व्यवस्था परिवर्तन करने आए हैं। ये व्यवस्था परिवर्तन नहीं करने आए हैं, ये सत्ता की मलाई काटने आए हैं। अब वो जनता समझ चुकी है और मलाई इनको जनता जो इनके हाथ से ले चुकी है। अब ये चाहे वो ओम प्रकाश Rajbhar हों, चाहे वो केशव मौर्य हों, ये सब लोग एक ही थाली के चट्टी बट्टे हैं।
योगी जी की कुर्सी रहेगी कि आपको लगता है जाएगी?
अब ये तो उनका अंदरूनी मामला है। मुझे लगता है कि ये लड़ाई और बढ़ती जा रही है और केशव मौर्य की लड़ाई आज की नहीं है, ये तो पहले से चली आ रही थी। सीएम बनना चाहते थे, बनने बनाए नहीं मोदी जी ने, योगी जी को बना दिया और योगी जी को बनाकर अब सिराथू में भी हरवा दिया इन लोगों ने। तो वो सारा पुराना दर्द है वो निकल रहा है। मुझे लगता है कि वो फुंसी जो है वो कैंसर का रूप ले ली है और आगे चलकर भारतीय जनता पार्टी, ये जनता समझ गई कि केवल सत्ता लोलुप है, सत्ता के लिए सत्ता में बने ये शासन कर रहे हैं।
आदेश पर भी स्पष्ट कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने और छब्बीस जुलाई तक अंतरिम रोक लगा दी गई है जो दुकानदारों को आगे अपना नाम लगाना था।
निश्चित तौर से मैं उसका स्वागत करता हूं। बहुत ही स्वागत योग्य माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश है। समाज को कभी बट्टे नहीं देना चाहिए। समाज भाईचारे की, आप सब लोग यहाँ बैठे हैं, अलग अलग लोग सब लोग हैं, सब एक भाईचारा, एक परिवार है, मिलकर ये समाज काम करता है। समाज में कभी विघटन नहीं होना चाहिए।
सर सर कृषि कृषि को लेकर के, किसानों को लेकर के बड़ा उम्मीदें थी बजट से, इस बार जो है एक पॉइंट पाँच लाख करोड़ रुपए कृषि सेक्टर में दिया गया है।
नहीं, कृषि सेक्टर में आप देखिए, कोई भी खाद का दाम कम हो रहा हो, बीज का दाम कम हो रहा हो, सिंचाई की व्यवस्था पे कुछ दिया हो, ट्रैक्टर पे दिया हो, जितने भी आ, हमारे समझ से जितने भी खेती में सामान जो भी लगते हैं, जो भी मशीनें लगती हैं, किसी पे मुझे लगता है कि कोई भी छूट और कोई भी रियायत नहीं दी गई। किसान सबसे परेशान रहता है। ज़्यादा बरसात हो गई तो धान खत्म, कम बरसात हुई तो धान नहीं होगा, सब्जी खत्म हो जाएगी। तो किसान सबसे परेशान रहता है। जो मूल है, इस देश का बैकबोन है, उसको सबसे ज़्यादा सुविधा देना चाहिए। मैं समझता हूँ कि सरकार किसान विरोधी है, ये केवल कॉरपोरेट के लिए बनी है, कॉरपोरेट का काम करती
एक आखिरी सवाल ले लीजिए, संघ के संघ में अब सरकारी कर्मचारी भी जा सकेंगे, अंठावन साल पुराना सरकार जो है वापस ले ली।
हाँ, अंठावन साल बाद ये जो है।
है। देखिए, ये संघ पूरी तरीके से, ये भारतीय जनता पार्टी और संघ की जो दूरी बनी थी उसको ठीक करने का प्रयास है ये, उसको आ, कि एक हमारा रिश्ता ठीक हो जाए। पर ये देश के लिए ठीक नहीं है, राष्ट्र के लिए ठीक नहीं है। ये पूरे सरकारी तंत्र का संघीकरण किया जा रहा है। लोगों को हाफ पैंट निकर।